गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है 8 जनवरी और आज की इस वीडियो में हम 8 जनवरी से रिलेटेड current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं वो सारे के सारे डिस्कस करने वाले हैं। सो, हर एक क्वेश्चन को मैं आपको पूरी डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा। सो, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो में पूरे पेशेंस के साथ एंड तक बने रहिएगा। एंड हाँ, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो लाइक यूपीएससी, एसएससी, एनडीए, रेलवे, किसी भी एग्जाम की, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो और ये चैनल दोनों आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित होगा। सो अभी तक आप इस चैनल पर नए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर सुबह आपको 7 बजे इसी तरह के वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हाँ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले क्वेश्चंस का लेवल आप जरूर चेक कीजिए। आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर पढ़ते हो उससे पहले आप हमारे प्लेटफॉर्म से अदर प्लेटफॉर्म्स के क्वेश्चंस का लेवल जरूर चेक कीजिएगा, क्योंकि जहां आप अपना कीमती समय दे रहे हो वहां से आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलना चाहिए। सो आइए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि कल हमने पढ़ लिया था, दिसंबर 2022 के महीने में हरियाणा में सबसे अधिक बेरोजगारी यानी 37.4 दर्ज की गई। उड़ीसा में जग मिशन के लिए यूएन हैबिटेट का वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड्स 2023 अपने नाम किया। कौन सा राज्य? उड़ीसा। प्रधानमंत्री मोदी 13 जनवरी 2023 को वाराणसी उत्तर प्रदेश से डिब्रूगढ़ असम तक दुनिया की सबसे लंबी नदी क्रूज गंगा विलास लॉन्च करने जा रहे हैं। 13 जनवरी 2023 को, इसे ध्यान रखिएगा आप। गुयाना के राष्ट्रपति है मोहम्मद इरफान अली। ये प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन में भाग लेंगे जिसका आयोजन मध्य प्रदेश के इंदौर में किया जाएगा। प्रवासी भारतीय दिवस ध्यान रखना आप। नेपाल ने चीन के सहयोग से पोखरा रीजनल इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन किया। हाल ही में अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस का नाम बदलकर अक्षरधाम एक्सप्रेस रखा गया, अक्षरधाम। और जैसुन, जैसन मू हाल ही में बैंक ऑफ सिंगापुर के सीईओ बने। कौन? Jason Moo, bank of Singapore के। और रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह द्वारा अरुणाचल प्रदेश में सियोम पुल का उद्घाटन किया गया। और हाल ही में मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदलकर डॉक्टर मनोहर पर्रिकर एयरपोर्ट कर दिया गया। अब बात करते हैं आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 8 से 14 जनवरी को किस राज्य में शुरू हो रहा है? तो मैं आपको बता दूं, ये 8 से 14 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव गुजरात में शुरू होने जा रहा है। गुजरात पर्यटन नगर निगम लिमिटेड इसका आयोजन जी ट्वेंटी के थीम पर करने जा रहा है। जी ट्वेंटी की थीम है इस बार की one earth one family one future. और गुजरात के राज्यपाल आचार्य देवव्रत 8 जनवरी को अहमदाबाद के साबरमती रिवर फ्रंट से इसका उद्घाटन करेंगे। 8 जनवरी यानी आज के दिन ही इसका उद्घाटन किया जाएगा, 8 जनवरी सुबह 8 बजे। और जिसमें पतंगबाजों की अधिकतम संख्या का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने का भी प्रयास किया जाएगा। इसे ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, आ, एक रिमाइंडर दिला दूं मैं आपको, अभी हाल ही में असम के तंदूर लाल चने को जीआई टैग दिया गया है और लद्दाख के अप्रिकोट जो कि एक तरह का फल है उसको जीआई टैग मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा हॉकी वर्ल्ड कप 2023 जीतने पर प्रत्येक खिलाड़ी को एक एक करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी? तो ये ऐलान किया गया उड़ीसा राज्य सरकार द्वारा। क्यों किया गया मैं बता रहा हूं। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, इन्होंने ही ऐलान किया है कि हॉकी वर्ल्ड कप 2023 जीतने पर सभी खिलाड़ियों को एक करोड़ रुपए इनाम दिए जाएंगे। और 13 जनवरी 2023 से, याद रखना आप, 13 जनवरी 2023 से पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप का 15वां संस्करण शुरू हो रहा है। कहां हो रहा है? तो कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर और बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम राउरकेला में खेला जाएगा, उड़ीसा में खेला जाएगा। और भारत ने अपना पहला पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप जीता था 1975, और 1975 के बाद ये भारत के पास दूसरा चांस होगा इसे जीतने का। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक द्वारा बिरसा मुंडा स्टेडियम हॉकी परिसर में ही विश्व कप गांव का उद्घाटन किया गया। उसी परिसर में विश्व कप गांव जो है इसमें सभी सुविधाओं के साथ 225 कमरे बनाए गए हैं, जिसमें जो प्रतिभागी पार्टिसिपेंट्स कंट्रीज हैं या टीम कह लो आप, वो रह, रहने वाली है। और 13 जनवरी से 29 जनवरी तक ये टूर्नामेंट खेला जाएगा। भारत अपना पहला मैच याद रखना 13 जनवरी को स्पेन के खिलाफ खेलेगा राउरकेला के बिरसा मुंडा स्टेडियम में। दूसरा मैच खेलेगा 15 जनवरी को भारत इंग्लैंड के खिलाफ खेलेगा, और तीसरा मैच भारत खेलेगा 19 जनवरी को वेल्स के खिलाफ। तो इतनी चीजें आप पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप से रिलेटेड याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व युद्ध अनाथ दिवस कब मनाया गया? तो ये 6 जनवरी को मनाया गया अभी विश्व युद्ध अनाथ दिवस। मैं आगे बताता हूं क्यों मनाया जाता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं अभी तक कौन कौन से इंपॉर्टेंट डे को सेलिब्रेट किया गया है। सबसे पहले 1 जनवरी को वैश्विक परिवार दिवस या फिर क्या लो आप विश्व शांति दिवस मनाया गया, जिसकी थीम 2023 की है परिवार एक साथ एक उज्जवल भविष्य के लिए लचीलापन निर्माण। 2 जनवरी को नेशनल साइंस फिक्शन डे मनाया गया। 3 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय मन शरीर कल्याण दिवस international mind body wellness day मनाया गया। क्यों मनाया जाता है? तो इसमें 30 वर्ष से ऊपर के जो लोग हैं उनको साल में कौन-कौन से टेस्ट करवाने चाहिए, इसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मन शरीर कल्याण दिवस मनाया जाता है। 4 जनवरी को मनाया गया विश्व ब्रेल दिवस। लुइस ब्रेल एक बहुत बड़े महान साइंटिस्ट थे, दृष्टिहीन थे। इन्होंने ही, इनका जन्म 4 जनवरी 1809 को फ्रांस में हुआ था और इन्होंने ब्रेल लिपि की मदद से दृष्टिहीन नेत्रहीन व्यक्ति को पढ़ने के लिए इन्होंने एक दिया था। तो हर साल हम 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस के रूप में मनाते हैं। 5 जनवरी को यूएस राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया गया और 6 जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस, यानी युद्ध में जिन माता-पिता के बच्चे मारे गए थे इसलिए उन्हीं के सम्मान में हर साल हम विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाते हैं और जिसकी थीम 2023 की है युद्ध प्रभावित बच्चों के लिए खड़े होना।
बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस उच्च न्यायालय ने एचआईवी पॉजिटिव व्यक्तियों को मुफ्त भोजन और चिकित्सा देने का निर्देश दिया है? तो अभी हाल ही में दिल्ली उच्च न्यायालय, जिसमें गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले एचआईवी पॉजिटिव व्यक्तियों को, सॉरी यहाँ व्यक्ति होंगे, व्यक्तियों को मुफ्त भोजन और चिकित्सा सेवा दी जाएगी। ठीक है, ये अभी दिया है दिल्ली उच्च न्यायालय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बेली सस्पेंशन ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो अभी हाल ही में यह जम्मू कश्मीर में किया गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जम्मू कश्मीर के चिनाब नदी पर 240 फीट ऊंचे इस ब्रिज का वर्चुअल उद्घाटन किया है। कौन सा ब्रिज है? बेली सस्पेंशन ब्रिज। कहाँ किया गया है? तो जम्मू कश्मीर के चिनाब नदी पर। कितना ऊंचा है? तो 240 फीट। अब बात करते हैं जम्मू कश्मीर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। राजधानी है श्रीनगर। जम्मू कश्मीर की स्थापना हुई थी 31 अक्टूबर 2019 को। यहाँ भाषा बोली जाती है उर्दू, कश्मीरी, डोगरी, लद्दाखी और गुजरी। लोकसभा सीटें फाइव है, राज्यसभा फोर और विधानसभा 114। टोटल जिलों की बात की जाए तो 22 है। यहाँ के जो प्रथम राज्यपाल थे श्री युवराज किरण सिंह थे। राजकीय पशु हंगुल है। सबसे बड़ा शहर की बात की जाए, सबसे बड़े शहर की जम्मू कश्मीर की, तो वह है श्रीनगर। राजकीय फूल है कमल, राजकीय पेड़ है चिनार। अगर प्रमुख लोक नृत्य की बात करूं तो राहुफ, हिकात, कूद, दांडी नाच, ये यहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है। प्रमुख नदी है झेलम, चिनाब और सिंधु। अगर राष्ट्रीय उद्यान की बात की जाए या फिर वन्यजीव अभ्यारण्य कह लो तो दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान, किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान, डॉक्टर सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान, ये तीनों राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में है। और प्रमुख झील की बात करूं तो डल झील, वुलर झील, मानसबल झील, शेषनाग झील, अनंतनाग झील, बेरीनाग झील और नागिन झील, ये सब जम्मू कश्मीर में स्थित हैं। अगर आप जम्मू कश्मीर से इस वीडियो को देख रहे हो तो ये आपके लिए जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि वहां के गवर्नमेंट एग्जाम में अक्सर पूछे जाते होंगे। जीआई टैग की बात की जाए तो कश्मीर कालीन को जीआई टैग दिया गया है। और अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में ध्यान रखना आप, वीमेन सेफ्टी स्क्वाड शुरू किया गया है। क्यों किया गया है? इसका उद्देश्य स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी या कोचिंग सेंटर में लड़कियों को सुरक्षा सुनिश्चित करना है, इसलिए वीमेन सेफ्टी स्क्वाड जम्मू कश्मीर में शुरू किया गया है। और ये ध्यान रखना आप, जम्मू का सांबा जिला का पल्ली गांव पूरी तरीके से कार्बन न्यूट्रल सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला भारत का पहला पंचायत बना। और जम्मू कश्मीर में हाल ही में गल्फ बिजनेस समिट का आयोजन किया गया था। और हाल ही में भारत सरकार द्वारा जम्मू कश्मीर में परिवार पहचान पत्र योजना प्रारंभ की गई है। और भारतीय रेल ने जम्मू कश्मीर में देश के सबसे बड़े एस्केप टनल का उद्घाटन किया है। एस्केप टनल ध्यान रखना। तो जम्मू कश्मीर से रिलेटेड इतनी चीजें आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का पहला ताड़ के पत्ते का पांडुलिपि संग्रहालय किस राज्य में बनाया गया?
तो ये अभी हाल ही में केरल में बनाया जाएगा। तार के पत्ते से पांडुलिपि संग्रहालय बनाया जाएगा। ये पहली बार होगा किसी राज्य में। केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम, यहीं पे इन्हें बनाया जाएगा तार के पत्ते का पांडुलिपि संग्रहालय। और यह संग्रहालय ध्यान रखना भारत की धरती पर यूरोपीय शक्तियों को हराने वाले एशिया के पहले साम्राज्य त्रावणकोर की लोकप्रिय कहानियों का वर्णन करता है। ये तार के पत्ते से ये पांडुलिपि संग्रहालय बनाया जाएगा, ध्यान रखना आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्मार्ट SMART कार्यक्रम की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो अभी हाल ही में आयुष मंत्रालय द्वारा smart scope for mainstreaming Ayurveda research in teaching professionals की शुरुआत की गई है, जिसका उद्देश्य आयुर्वेद कॉलेज और अस्पतालों के माध्यम से स्वास्थ्य अनुसंधान क्षेत्रों में वैज्ञानिक अनुसंधान को बढ़ावा दिया जाएगा। तो अभी हाल ही में आयुष मंत्रालय द्वारा स्मार्ट कार्यक्रम को लॉन्च किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के उनासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो एम प्रणेश, तेरह वर्ष के हैं, महज तेरह वर्ष के, यह भारत के उनासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। रिल्टन कप के रिल्टन कप खिताब जीतते हुए इन्होंने 2500 रेटिंग के साथ भारत के उनासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने। मैं आपको बता दूं, अभी से कुछ दिन पहले ही ये कौस्तव चटर्जी, ये जो बंगाल के हैं, ये भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे, अब उनासीवें बन गए हैं एम प्रणेश। ठीक है, महज तेरह वर्ष उम्र है और भारत के उनासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का आयोजन किया जा रहा है? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में किया जा रहा है। 30 जनवरी से 11 फरवरी तक खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवां संस्करण इंदौर में खेला जाएगा, ध्यान रखना आप, जिसमें मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स के शुभंकर मसाल और गान का अनावरण किया गया। इसके शुभंकर मैस्कोट को याद रखना, मसाल और गान, ठीक है। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली है, इसे ध्यान रखिएगा आप, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शहर 9 से 11 जनवरी 2023 के बीच G twenty global partnership for financial inclusion working group की पहली बैठक की मेजबानी करेगा? तो वो करेगा कोलकाता, 9 से 11 जनवरी 2023 के बीच, ठीक है। नेक्स्ट और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 2023 कब से शुरू होने जा रहा है? तो ध्यान रखना 10 जनवरी से ये स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 2023 शुरू होने जा रहा है। 10 से 16 जनवरी 2023 तक ये वीक चलेगा। और आपका क्वेश्चन ऑफ द डे है कि किस मेट्रो ने हाल ही में सफलतापूर्वक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? और सेकंड क्वेश्चन है, हॉकी इंडिया के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर रखा है। सो अगर अभी तक आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो आप जाकर देख सकते हैं। सो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी, इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।
अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हर सुबह आपको 7 बजे इसी तरह के पावरफुल वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो आज की इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं कल फिर से एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।